क्या परवचन करेंगे आदर निलालू परसाद जी के एक ट्विट से उनके नाम से ही सरकार का ऑक्सीजन लेवल कम हो जाता है भेंटिलेटर की ज़ुरत पड़ जाती है लोग तंत्र में जनता के साथ गदारी सबसे बड़ा महमारी है और ये मौत के मुझरिम सरकार इनको बोलने का कोई नैतिक अधिकार नहीं है बल नहीं है जिनके कारण गंगा मा की गोद में लाकों के अंबार पड़े हो जिस तरह मौत का तांडव हुआ ये मौत के मुझरिम सरकार किस मुझ से जनता को बोल रही है आधरनि लालू परसाथ जी के एक ट्विट से उनके नाम से ही सरकार का ऑक्सीजन लेवल कम हो जाता है भेंटिलेटर की ज़ुरत पड़ जाती है आधरनि लालू परसाथ जी के ट्विट के कारण ही सरकार आज डवल इंजन की भेंटिलेटर पर है सरकार के सहयोगी ही उनका पतवार जप्त किये हुए हैं आधरनि अमान जी जी तो सरकार बचाने में परेसान है डवल इंजन की सरकार बिहार की जनता की जान बचाने की चिंता नहीं है अब ये लोग लालू चलिसा का पाट करने वाले लोगों को जनता माप करने वाली नहीं है लालू परसाद जी ने तो पूरे बिहार के गाओं का स्वास्त उपकेंदर बना करके वहां इलाज की बवस्था कराई ये तो परत्यक्ष परमान के साथ हम लोग दे रहे हैं लेकिन जब सरकार को आइना दिखाया जा रहा है कि स्वास्त उपकेंदरों की गाओं में सब जगे क्या हालत कर दिया सुल्ल वर्सों में तो पेट में दर्द हो रहा है तो बौखला करके पूरी सरकार तो कॉरूंटाइन हुई हुए सरकार निकल नहीं सकती है जनता के बीच में ये जो कॉरूंटाइन फैमली है डवल इंजन की सरकार इनको जनता के पास तो जा नहीं सकते हैं जनता खोज रही है इसलिए घरों में दुखके पड़े हैं लालू परसाद जी अर तेजस्वी जादव जी का चलिसा पड़ रहे हैं माउत का तांडव के लिए जिम्मेवार डवल इंजन की सरकार को माप नहीं किया जा सकता है वह तो स्वासूप केंदर में तवेले में तबदिल हो गिया है तो ये क्या परवचन करेंगे